आज हम आपको वास्तविक संख्याओं का प्रारंभिक सांख्यिकी यानी topological preliminaries of real numbers के बारे में बताएंगे। इसे बताने से पहले हम आपको सबसे पहले अंतराल के बारे में बताना चाहते हैं। अंतराल संवृत अंतराल होता है, विवृत अंतराल होता है। संवृत अंतराल को क्लोज इंटरवल कहते हैं, विवृत अंतराल को ओपन इंटरवल कहते हैं। मान लीजिए ए और बी दो वास्तविक संख्याएं हैं इस प्रकार से कि बी बड़ी है ए से, तो वास्तविक संख्याओं का उपसमुच्चय ए, इसमें वे वास्तविक संख्याएं हैं जो ए से बड़ी हैं या बराबर हैं, बी से छोटी हैं या बराबर हैं। इन संख्याओं के समुच्चय को यदि हम ए से डिनोट करते हैं तो जो बड़ा ब्रैकेट निशान लगाते हैं ए बी, इसको हम क्लोज्ड इंटरवल कहते हैं। यदि ए और बी इस इसके अंदर तो शामिल हैं, क्लोज्ड इंटरवल में ए और बी शामिल होते हैं तथा ओपन इंटरवल में ए और बी जो लिमिट अंतिम बिंदु हैं दोनों तरफ के, वो शामिल नहीं होते हैं। अतः ए बी जिस उन वास्तविक संख्याओं का समुच्चय जो ए से बड़ी हैं किंतु बी से छोटी हैं, इस प्रकार के अंतराल को हम स्मॉल ब्रैकेट्स में डिनोट करते हैं और उसे हम ओपन इंटरवल कहते हैं। यदि एक साइड से बड़ा हो, मतलब वे संख्याएं जो ए से बड़ी हैं या बराबर हैं किंतु बी से छोटी हैं, इसका मतलब ए उसमें शामिल हो गया। इसी प्रकार से दूसरी तरफ अगर हम ले लें कि वे संख्याएं जो ए से बड़ी हैं किंतु बी के बराबर या अगर ऐसा हो जाए तो हम उसे सेमी ओपन इंटरवल या सेमी क्लोज्ड इंटरवल कहते हैं। यदि यह इनके अंतिम बिंदु जो हैं अंतरालों के, यदि ये अनंत की ओर अग्रसर हो जाएं, तो जैसे अगर मैं कहूं कि ये देखें आप, ए से इन्फिनिटी तक है ना, ए से इन्फिनिटी, अभी जो मैंने पिछली बार आपको बताए थे ये ओपन इंटरवल या क्लोज्ड इंटरवल, उन सभी की स्थिति एक सी है और सभी की लंबाई बी माइनस ए के बराबर है। ओपन इंटरवल में ध्यान रखेंगे कि एंड पॉइंट्स शामिल नहीं होते हैं, क्लोज इंटरवल में शामिल होते हैं। सेमी क्लोज्ड और सेमी ओपन के अंदर एक एंड पॉइंट शामिल होता है जिस साइड से बड़ा ब्रैकेट लगा होता है। अब बात करते हैं कि यदि यह ओपन इंटरवल अनंत तक चला जाए तो हम इसको ओपन रे कहते हैं, जैसे ए से इन्फिनिटी तक या माइनस इन्फिनिटी से ए तक, यानी ए से इन्फिनिटी में वे अवयव हो गए जो वास्तविक संख्याएं जो ए से बड़ी हैं और अनंत तक जा रही हैं। माइनस इन्फिनिटी से ए तक में लेंगे तो वे संख्याएं जो ए से छोटी हैं वो सभी संख्याएं माइनस इन्फिनिटी टू ए के बीच में आएंगे। इसको हम ओपन रे कहते हैं।
अगर हम इसे एक साइड से क्लोज्ड कर दें, जैसा कि आपको ये दोबारा में दिख रहा है कि एक साइड से क्लोज्ड है ए, यानी वे संख्याएं जो ए के बराबर या ए से बड़ी हैं वो वास्तविक संख्याओं का समुच्चय क्लोज्ड रे कहलाता है। एक थ्योरम है, थ्योरम ये कहती है कि यदि I one, I two, I three, I N संवृत अंतरालों का समुच्चय है और ये इस प्रकार के समुच्चय हैं संवृत अंतराल के कि प्रत्येक अंतराल अपने आने वाले अंतराल के अंदर समाहित है, ठीक है, इस प्रकार के इंटरवल्स को कहते हैं हम वैसे नेस्टेड इंटरवल, यानी I N plus one is subset of I N, यानी आई टू छोटा है I one से, I three छोटा है आई टू से, आई फोर छोटा है I three से। तो ये कह रहे हैं आपसे कि ये सभी वास्तविक संख्याओं के अंतराल हैं, तो इन सब का इंटरसेक्शन खाली नहीं होता है। देख लेते हैं हम इस बात को कैसे सिद्ध करेंगे कि मान लिया एन हमारा ए एन को दिया हुआ है कि I one contains I two, I two contains I three, I three contains I four and so on. यदि ये जितने भी उप अंतराल बनाए हैं आपने, I one जिसका मान ए वन बी वन है, आई टू जिसका मान ए टू बी टू है, I three जिसका मान ए थ्री बी थ्री है, तो यदि सभी अंतरालों के लोअर पॉइंट्स को, वाम बिंदुओं का एक समुच्चय बनाएं हम एस, जिसमें सभी वाम बिंदु रख दिए हमने, यानी A one, A two, A three, A N. स्वाभाविक बात है कि ए छोटा होगा ए टू से, ए टू छोटा होगा ए थ्री से, ए थ्री छोटा होगा dash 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 A N, जो कि पहला ही उप अंतराल है उसका जो अपर बिंदु था, राइट साइड का जो पॉइंट था, वो अगर बी वन था तो ये सारे के सारे A one, A two, A three यानी कि ए आईज बी वन से छोटे होंगे। यानी अब मेरे पास एक समुच्चय एस ऐसा है की ओर से बंधा हुआ है, वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है, अतः पूर्ण क्रम अभिग्रहित से एस का उच्चक अवश्य विद्यमान होगा। अब एक संख्या मान लेते हैं आप कि अल्फा एस का उच्चक है और एस ऊपर की ओर से बी वन से बंधा हुआ है, अतः पूर्ण क्रम अभिग्रहित से एस का जो उच्चक अल्फा है उसके लिए मैं ये कह सकता हूँ कि यदि दो प्राकृतिक संख्याएं एम और एन इस प्रकार से हैं कि ए एम छोटा होगा बराबर होगा ए एम प्लस एन से is less than और equal to B M plus N is less than और इक्वल टू बी एम। बड़ी सीधी सी बात ये है कि ए वन छोटा था ए टू से, यानी ए टू बड़ा है, तो देखें आप कि A M is less than और equal to A M plus N, यानी बी एम जो है वो सबसे बड़ा पॉइंट है और अल्फा जो है वो एस का उच्चक है, माना है आपने, यानी एस का प्रत्येक बिंदु इस अल्फा से छोटा होगा और एस ऊपर की ओर से बी से बंधा हुआ है, इसलिए अल्फा एक ऐसा पॉइंट हो गया जो प्रत्येक उपअंतराल में मौजूद है, यानी कि आप इसका इंटरसेक्शन करेंगे तो वो रिक्त नहीं होगा, यानी intersection n is equals to one to infinity I n is equals not equals to phi. अब दूसरी बात बताना चाहते हैं आपको, नेबरहुड ऑफ रियल नंबर्स। वास्तविक संख्याओं में प्रतिवेश किसे कहते हैं? एक ओपन इंटरवल जो एक वास्तविक संख्या ए को रखता है वह ए का प्रतिवेश कहलाता है। एक छोटी से छोटी धनात्मक पूर्णांक संख्या एप्सिलॉन इस प्रकार से ली जाए कि ए माइनस एप्सिलॉन से ए प्लस एप्सिलॉन जो ओपन इंटरवल बनता है इसको हम एप्सिलॉन नेबरहुड कहते हैं और इसे एन एप्सिलॉन ऑफ ए से लिखते हैं। अगर छोटी से छोटी राशि डेल्टा ले लेते तो इसे हम एन डेल्टा ऑफ ए के द्वारा भी व्यक्त कर सकते हैं। एप्सिलॉन प्रतिवेश उन वास्तविक संख्याओं x का समुच्चय है absolute x minus a is less than epsilon को संतुष्ट करते हैं, अर्थात वो open interval a minus epsilon से लेकर के ए प्लस एप्सिलॉन जिसको हमने नेबरहुड ऑफ ए कहा है एप्सिलॉन के रेस्पेक्ट में, बीच के सभी बिंदुओं का समुच्चय है जो ए माइनस एप्सिलॉन से बड़े हैं और ए प्लस एप्सिलॉन से छोटे हैं। स्वाभाविक है यह जो समुच्चय ए है ये आर का सबसेट है। बिंदु ए का प्रतिवेश कहलाता है। एप्सिलॉन एक बहुत ही छोटी नगण्य धनात्मक राशि है, अर्थात जीरो से बड़ी है। यदि किसी बिंदु के प्रतिवेश में से, यानी open interval a minus epsilon से लेके ए प्लस एप्सिलॉन, ये ए का प्रतिवेश कहलाता है। यदि इस ओपन इंटरवल में से हम बिंदु ए को ही हटा दें तो यह हमारा निष्कासित प्रतिवेश ऑफ ए कहलाएगा, यानी डिलीटेड नेबरहुड ऑफ ए, यानी बिंदु का प्रतिवेश, बिंदु का निष्कासित प्रतिवेश। ठीक है, यहाँ आपको कुछ बात ध्यान रखना है कि अरिक्त समुच्चय किसी बिंदु का प्रतिवेश नहीं होता। क्यों? कि जब वहाँ बिंदु ही नहीं है तो हमको ओपन इंटरवल कैसा मिलेगा जो वो बिंदु को रखता हो। अतः प्रत्येक अरिक्त समुच्चय, सीमित समुच्चय किसी बिंदु का प्रतिवेश नहीं होता है। दूसरी बात, प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय n इसके किसी भी बिंदु का प्रतिवेश नहीं होता है। कारण कि n के जो अवयव हैं वो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ठीक है। अब आप मान लीजिए दो संख्या उठाते हैं, दूसरी संख्या दो, अब दो का ओपन इंटरवल बनाएं तो टू माइनस एप्सिलॉन से लेकर के टू प्लस एप्सिलॉन, अब टू माइनस एप्सिलॉन से टू प्लस एप्सिलॉन के अंदर दो के अतिरिक्त एक अवयव और होना चाहिए एन का, जो इसके अंदर नहीं है। अतः हम कह सकते हैं कि एन का कोई विवृत अंतराल उसके अंदर होगा ही नहीं, ओपन इंटरवल मिलेगा ही नहीं हमको इस तरीके से। तो ये कह सकते हैं कि प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय एन इसके किसी भी बिंदु का प्रतिवेश नहीं होता है। इसके बाद एक और इम्पोर्टेंट बात बता रहे हैं, वास्तविक संख्याओं का समुच्चय आर प्रत्येक बिंदु का प्रतिवेश होता है। कोई भी वास्तविक संख्या उठाइए, अल्फा ले लीजिए, अल्फा माइनस एप्सिलॉन से अल्फा प्लस एप्सिलॉन, जितने भी बिंदु हैं ये सारे के सारे इसके बीच में वास्तविक संख्याएं आएंगी। वास्तविक संख्याओं का समुच्चय अब जो समुच्चय, अतः प्रत्येक बिंदु इसका प्रतिवेश हो गया। एक विवृत अंतराल इसके प्रत्येक बिंदु का प्रतिवेश होता है। ए और बी यदि किसी बिंदु x के प्रतिवेश हैं तो इन दोनों सेट का इंटरसेक्शन भी उस बिंदु x का प्रतिवेश होगा। परिमेय संख्याओं का समुच्चय Q अपने प्रत्येक बिंदु का प्रतिवेश नहीं होता है। ये आखिरी बात है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसे अच्छी तरह समझ लें कि Q क्यों नहीं होता अपने प्रत्येक बिंदु का। कारण कि कोई भी परिमेय संख्या आप उठाएंगे उसके साथ ओपन इंटरवल बनाएंगे। मान लीजिए आपने अल्फा ले ली तो अल्फा माइनस एप्सिलॉन से अल्फा प्लस एप्सिलॉन के बीच में अनंत परिमेय और अपरिमेय संख्याएं विद्यमान होती हैं। अतः हमको ऐसा एक भी ओपन इंटरवल नहीं मिलेगा जो सबसेट हो जाए Q का। अतः Q अपने प्रत्येक बिंदु का प्रतिवेश नहीं होता है। आप इस आगे दिए हुए उदाहरण से भी कुछ बातें क्लियर कर सकते हैं कि किस तरीके से हम संवृत अंतराल में जो उसके एंड पॉइंट्स होते हैं वो प्रतिवेश नहीं होते, बाकी बीच के किसी पॉइंट के हमको बिंदु मिल सकता है जिसमें हम प्रतिवेश कह सकते हैं कि उसमें विद्यमान है। एक नई परिभाषा है समुच्चय का सीमा बिंदु। समुच्चय का सीमा बिंदु की परिभाषा यह है, देखो ध्यान रखें, सीमा बिंदु अलग बात है, सीमा अलग बात है, प्रतिवेश अलग है। प्रतिवेश की परिभाषा बता दी आपको। अब हम आपसे कह रहे हैं कि किसी समुच्चय का सीमा बिंदु है, एक वास्तविक संख्या अल्फा समुच्चय का सीमा बिंदु, cluster point, limit point, accumulation point कहलाता है यदि अल्फा के प्रत्येक प्रतिवेश में अल्फा के अतिरिक्त कम से कम एक बिंदु ए का और अवश्य विद्यमान हो। यानी क्या कह रहे हैं ये कि यदि एप्सिलॉन कोई ज़ीरो से बड़ी राशि है, छोटी से छोटी धनात्मक राशि है, तो जो ओपन इंटरवल है ए माइनस एप्सिलॉन से ए प्लस एप्सिलॉन, इसमें अल्फा के अतिरिक्त कम से कम एक बिंदु और विद्यमान हो तो अल्फ़ा इसका लिमिट पॉइंट हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि इसका अल्फ़ा के साथ इंटरसेक्शन लेंगे तो खाली नहीं रहेगा। लिमिट पॉइंट के बारे में कुछ बातें कही हैं। कोई भी जो सीमित समुच्चय होता है, फाइनाइट सेट होता है, उसका कोई सीमा बिंदु नहीं होता है। समुच्चय ए का भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। जैसे ये अभी आगे मैं आपको एक उदाहरण से सिद्ध कराऊंगा। एक समुच्चय के अनंत सीमा बिंदु हो सकते हैं। फाई एन और जेड का सीमा बिंदु नहीं होता, मैं बता चुका हूँ एन का अभी आपको, इसलिए दोबारा से इस चीज़ को बता सकते हैं कि एन के किसी भी बिंदु का ओपन इंटरवल बनाएंगे तो उसका ए के साथ इंटरसेक्शन खाली होगा। इसमें खाली नहीं होना चाहिए तो सीमा बिंदु होता है, पर ये खाली ही होगा, इसलिए इसका कोई भी बिंदु सीमा बिंदु नहीं होता है। अब हम इसके आगे आपको ये उदाहरण जिसके बारे में मैं बता रहा था कि ई एक समुच्चय है one upon N, N belongs to natural number, इसमें इसका सीमा बिंदु है तथा ज़ीरो इस समुच्चय में विद्यमान नहीं है। इसे आप आसानी से समझ सकते हैं। अभी आपको मैंने बताया था कि z एक पूर्णांकों का समुच्चय है, इसका कोई सीमा बिंदु नहीं होता, ये भी आपके सामने ये स्पष्ट है, आप यहाँ से देख सकते हैं। परिमेय संख्याओं का समुच्चय Q, प्रत्येक बिंदु Q का अल्फा के अतिरिक्त हमेशा एक बिंदु और मिल जाएगा। तो इस बात को आप ऐसे समझ लें, चूँकि किन्हीं दो वास्तविक संख्याओं के मध्य अनंत परिमेय और अपरिमेय संख्याएं विद्यमान होती हैं। Q अगर एक सेट है जिसका कि x एक मेंबर है, तो प्रत्येक x के अतिरिक्त संख्याओं को रखता है अपने अंदर, अतः Q का प्रत्येक बिंदु इसका सीमा बिंदु होगा। एक और उदाहरण देख लें। ओपन इंटरवल ए बी का प्रत्येक बिंदु ए बी का सीमा बिंदु है, पर यहाँ बिंदु ए तथा बी जो कि ए बी में नहीं है, ए बी के सीमा बिंदु होंगे, अतः ए बी के सीमा बिंदुओं का समुच्चय क्लोज्ड इंटरवल ए बी होगा। तो मैंने आज आपको एक तो नेबरहुड के बारे में बताया, limit point of a set के बारे में बताया और मैंने आपको अंतराल के बारे में बताया। इन सब के बाद कल मैं आपको वोलांजरो वीयरस्ट्रास थ्योरम बताऊंगा। धन्यवाद।